नेक्स्ट टॉपिक है fourier series देखो definition देखो इसकी a series of signs and cosines of an angle and its multiples of the form is called the fourier series ठीक है यह इसे हम ऐसे बोल सकते हैं कि a fourier series is an expansion of a periodic function in terms of an infinite sum of signs and cosines ठीक है means के एक पस एक periodic function होगा ठीक है उसका expansion किस form में होगा sign and cosines के form में infinite sum होगे sign and cosines के infinite sum ही तो बोलने हैं यहाँ पर यहाँ पर देखो multiple of the form multiple form यह infinite sum दोनों का meaning एक ही है ठीक है तो देखो हम इसे इस form से represent करते हैं जो हम नहीं यहाँ पर लिखावा है fourier series को ठीक है अब यहाँ पर देखो where a not a n b n are called fourier coefficient यहाँ पर लिखावा न a n b n इनको हम क्या बोलते हैं fourier coefficient बोलते हैं देखो यहाँ पर a not a n और b n की देखे होती है ठीक है देखो यहाँ पर a not a n और b n की जो यह क्या है यहाँ पर यह values गिवन है ठीक है और इनको हम क्या बोलते हैं यह a not a n b n जो यह function गिवन है ठीक है तो इनको हम बोलते हैं यूलर फॉर्मूला भी बोलते हैं ठीक है हमारे पास fourier स्रीज का फॉर्मूला था वो किस interval में गिवन है अलफा से अलफा प्लस टू पाई के बीच में गिवन है देखो कैसे a not की value देखो lower limit alpha से upper limit alpha प्लस टू पाई तक चल दिया है a n की भी और b n की कि आहिए तो यह है तो नीज से लिए वह क्या है वह इस इंटर्वल में गिवन है यहांपे देखो ठीक है जो मारे पास fourier स्रीज का इंटर्वल इवन होता है alpha से alpha प्लस 2p तक ठीके तो इसमें देखो जो इंटर्वल है इसमें length कितनी है 2pi है ठीके अगर हम alpha प्लस 2pi से alpha को minus करेंगी तो हमारे पास 2pi बचेगा बताया था ना अपर से lower limit को minus करेंगे तो हमारे पास उसकी length आती है तो या गया 2pi ठीके, अगर हम alpha की जगा 0 put करेंगे तो मार पास interval बचे का देखो 0 से 00 put करोगे 0,0 plus 2 pi मिन 0,2 pi बचेगा अगर हम alpha is equal to minus pi put करेंगे minus pi to plus pi होगा ठीके, अब देखो जब हम Fourier sign के question solve करेंगे तो वहाँ पे हम क्या करेंगे chain rule का apply करेंगे ठीके, chain rule देखो u.v, ठीके, मार पास u and v का कोई function होगा जो यहाँ पे u है, वो function होना चाहिए हमेंजा x का, algebraic हमारे पास कोई function होना चाहिए ठीके, देखो, तो u.v dx अगर हम इसका integration करेंगे तो क्या होगा u v1 minus u dash v2 plus u double dash v3 ऐसी so on sign के alternate चल रहे यहाँ पे v1, v1 की value क्या होगी कि हम function of v का क्या करें integration करें x के respect में और u dash का meaning चल रहा है कि differentiation करें हम x के respect में ठीके, देखो, कुछ important यहाँ पे formula अगर कहीं पे cos n pi आ गया तो हम उसको minus 1 की power n लिखेंगे sin n pi आएगा तो उसे 0 लिखेंगे sin n plus half pi आएगा तो उसे minus 1 की power n लिखेंगे और cos n plus half pi आएगा तो उसे 0 लिखेंगे ठीके, अब ऐसी देखो यहाँ पे integration 0 से 2 pi चल रहा है और sin nx dx आ रहा है ठीके, तो उसकी value हम सीधे direct 0 पुट करेंगे, अगर ऐसी cos में है, तो उसकी value भी 0 ठीके, और अगर 0 से 2 pi, sin nx dx चल रहा है तो उसकी value हम pi पुट करेंगे आएसी cos square में चल रहा है उसकी value pi पुट करेंगे question है, find a fourier series of x minus x square in interval minus pi से pi, ठीके, हमें जो यह function given है, इसके हमें fourier series find करनी है, ठीके, intervals हमें given है, minus y से pi बोला था न, दो intervals आएंगे एक 0 से 2 pi, एक minus pi से pi, ठीके इनी दो intervals के बीची हमें से, क्या fourier series find करनी के लिए ठीके, अब यहाँ पे ध्यान दो देखो, उसके रहाद के करना है, hands deduce dead उसके रहाद हमें यह लहाना है ठीके, अब देखो कैसे solve करना है हमें पता है, fourier series का formula क्या है हमारे पास fourier series का यह formula है, हमें पता है हमने consider कर दिया कि यह क्या first question है, ठीके अब देखो, हमें लाना क्या है यहाँ पे a not, a n और b n की value लेके आनी है ठीके, तो अभी हमने a not का देखा था, a not का formula क्या था a not का formula हमारे पास यह था given ठीके, अब देखो, यहाँ पे limit के alpha से alpha प्लस 2pi ठीके, तो हमें given है, minus pi to pi तो यहाँ पे, जो limit है, वो put कर दो ठीके, और function की जगा क्या है, x minus x square, तो यह हो गया a not equal to 1 upon pi minus pi to pi चल रहा है, और x minus x square dx आगया, अब इसका integration करो, तो क्या आजाएगा? integration करने के बाद हमारे पास, यह आगया, ठीके x का x square by 2 और x square का x cube by 3 अब यहाँ पे, pi की value पुट करो, तो कितना रहा हमारे पास a not? देखो, limits पुट करने के बाद हमारे पास a not की value आगी, इतनी ठीके, आप में a n की value निकाल नहीं, तो a n का formula क्या था? देखो, a n का formula यह था, ठीके, तो यहाँ पे, पुट करो, 1 upon pi, limits के minus pi to pi, ठीके, function के x minus x square, और cos nx dx, ठीके, यहाँ गया, अब देखो, यहाँ पे chain rule का apply करेंगे, first function, second function, first function क्या algebraic function है, x की form में, ठीके, तो देखो, क्यों का first function as it is रहेगा, function का integration होगा, तो cos का कितना होता है, sin nx, और nx का कितना जाएगा, n, ठीके, अब minus, अब इसका differentiation, x का 1, minus x square कर, minus 2x आएगा, ठीके, यह तो था v1, यहाँ पे कहता था, v2 था, तो v2 कब आएगा, जब हम v1 का integration करेंगे, तो v1 का integration कितना हैगा, sin nx का integration कितना हैगा, cos nx, minus cos nx, n पहले से, और a कन यहाँ से हैगा, तो यहोगे n square, ठीके, अब प्लस, इसका differentiation, तो 1 का तो 0 हो गया, minus 2x का कितना जएगा, minus 2, और cos nx का integration कितना होगा, तो यह sin nx, upon n square तो पहले से हैगा, तो यहोगा n q, ठीके, और लिमिट चल दिया है, minus pi से pi, जब angle pi होता है, तो sin की value क्यों होती है, 0 होती है, तो यह दोना function तो पहले ही कट गए, ठीके, अब हमें solve करना है, इसके लिए, 1 upon pi, minus minus plus 1 minus 2x, cos nx by n square, और minus pi से pi, ठीके, अब लिमिट से put करो यहाँ पे, minus 4, cos n pi upon n square, हमारे पास पूरा solve करने के बाद इतना आ गया, ठीके, b n की value, अब हमने पता है था, cos n pi को क्या put करना है, minus 4 upon n square, minus 1 की power n, ठीके, यहाँ गया मारे, b n, b n नी, sorry, a n, a n की value, ठीके, अब ऐसी b n की value निकालेंगे, b n का formula होता है यह, ठीके, यहाँ पे फिर से सारी values put कर दो, 1 upon pi, minus pi से pi चल रहा है, x minus x square, sin nx, n dx, ठीके, अब यहाँ पे फिर से क्या chain rule अपलाई करेंगे हम, pi में क्या होती, sin की value 0 होती, तो यह पूरा function तो कट हो गया, बचे 2 function, अब हम इन 2 function के लिए solve करेंगे, यह आगे मारे 2 function, अब इसमें limit put करो, तुमारा final answer आ रहा है, minus 2 upon n, cos n pi, ठीके, अब देखो यहाँ पे, यह था b n की value, तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, minus 2 upon n, minus 1 की power n, cos n pi को हमने क्या लिख दिया, minus 1 की power n, ठीके, अब जो हमारे Fourier series थी, उसमें क्या, a not, a n और b n की value put कर दो, ठीके, हमने क्या सारी values यहाँ पे put कर दिया, ठीके, देखो 2 से 2 कर दिया, अर साथ में हम क्या करेंगे, यहाँ पे, इस दोनों function को भी solve करेंगे, कैसे, देखो, यहाँ पे हो गया, n की जगा हम 1 put करते जाएंगे, ठीके, तो हमारे series यह खुल दी जाएगी, देखो, यह तो हो गया, pi square by 3 minus का, ठीके, अब देखो, plus, हमने 4 को भाल ले लिया, plus में, अंदर बचा minus, ठीके, देखो, यह बचा माइनस, चलो, उसा पूरा लिख लेते, summation, n equal to 1, minus, minus 1 की power n, cos nx upon n square, ठीके, और यहाँ से हमने के कर दिया, plus 2 भाल ले लिया, तो summation, n, n equal to 1, चल रहा है, minus, और minus 1 की power n, sin nx, ठीके, और यहाँ, और upon में जो n था, ठीके, अब देखो, यहाँ बे, योग्या, minus, pi square by 3, plus 4, अब देखो, n की जगा, 1 put करो, ठीके, n की जगा, हमने 1 put किया, cos, n की जगा 1 put किया, तो यह x upon 1, हो गया, 1 का square, ठीके, अगर हम 1 put करेंगे, तो power कितनी हो जाएगी, odd, odd means, sin के आएगा, minus आएगा, यह minus और भाल से भी minus, तो यहाँ गया, प्लस, यहाँ पे तो प्लस हो गया, ठीके, अब, अब हम के करेंगे, यहाँ पे, 2 put करेंगे, n की जगा, तो n की जगा 2 put करो, तो यह हो गया, cos 2x upon 2 का square, ठीके, 2 put करो, तो power हो गई, even, even हो गई power, means के हो जाएगा, minus का, प्लस हो जाएगा, इसको तो प्लस हो गया, बट बहार से क्या है, minus sign है, तो यह minus यहाँ हो गया, ठीके, ऐसी alternate चलते रहे गई, तो आए minus so on, ऐसी चलेगा, ठीके, और सेम यहाँ पर भी ऐसी होगा, प्लस 2, सेम, n की जगा 1 put करो, तो ऐसी series बनेगी, sign में, तो यह हो गया, sin, x upon 1 का square, minus sin, 2x upon 2 का square, प्लस sin, 3x upon 3 का square, प्लस so on, यह हो गया हमारी second question, ठीके, x minus x square, हमारा जो function था, x minus x square था, देखो, यहाँ है हमारा first answer, ठीके, जो हमें क्या, given function की fourier series निकाल ले थी, तो x minus x square की fourier series हो गई यह, ठीके, अब second के करने था, हमें deduce करना था, ठीके, जो हमारी second equation है, उसमें क्या, x के जगा 0 put करो, तो 0, 0, तो यह तो 0 हो जाएगा, ठीके, अब देखो, sin 0 की value 0 होती है, तो यहाँ पूरा function भी 0 ह जाएगा, बड़ यह होगया, cos 0 की value 1, तो यह होगया, 1, 1, 1, हमार पास यह series बचेगी सिरप, ठीके, तो इस series को लिखो, देखो, हमार पास यह आगए series, ठीके, अब इसे solve करेंगे, तो जो यह minus pi square by 3 है, इसको left hand side लेके जाएगे, तो यह pi square by 3 हो जाएगा, ठीके, equal to 4, 1 upon 1 square, minus 1 upon 2 का square, plus 1 upon 3 का square, minus 1 upon 4 का square, plus so on, ठीके, अब जिये 4 है, इसे इदर लेके आओ, तो यह हो जाएगा, pi square by 12, ठीके, equal to 1 upon 1 square, minus 1 upon 2 का square, plus 1 upon 3 का square, minus 1 upon 4 square, and plus so on, जो हमें यही लाना था, ठीके, तो आगे हमारा proof, ठीके, देखो, next है, next question है, effects हमारे पास यह है, interval हमारे पास यह given है, ठीके, तो जो मारे पास function है, पहले हमने उसकी 4 year series लेके आनी है, उसके बाद हमें यह proof करना है, ठीके?